नमस्कार दोस्तों, वेल्किम टो एपे ट्रेंडर, मैं हो सारब ठाकुर, स्वागत आप सब का हमारे आज की सेशन में, जैसे कि आप देख सकते हैं, आज का हमारे एजिंड है, क्वांट, क्वांट में है, टीस्टी, बहुत बढ़िया कोशन है, कैट में आया हुआ कोशन है, यहाँ पर कुशन डिस्प्ले हो रहा होगा, एक बार बनाईएगा, और उसके बार डिस्कुशन सुनिएगा, चलिए, मौमीत करते हो कि आप लोगों ने बना के देखा, बहुत बढ़िया कोशन है, एक इनसान साइकल करके जा रहा हुआ है, और उसकी स्पीड है, 10 इस कंसेप्ट को मैं तो कहता हूँ टाइम डिफरेंस, इसे मैं कहता हूँ टाइम डिफरेंस, क्या होता है टाइम डिफरेंस, एक बात आप बताओ, इन केसेज में इसी डिस्टेंस को देकवर कर रहा है, बिल्कु सही बात है, तो एक बजे और ग्यारा बजे की बीच में कि कितने देर का difference है आप बोलों किसा टू आर्स वेल डान टू आर्स जंडरेट के हूं आपके हिसाब से हमको पता है कि distance is equals to speed into time तो time को हम लोग क्या लेख सकते है distance upon speed यह तो आप अगरी करोगे इस 1 p.m. पे जब पहुंचा और जब 11 a.m. पे पहुंचा दोनों केस में यह d distance से travel कर रहा है अगरी करते हैं आप यहाँ पे जब जब जा रहा है तो 10 km पर आर की speed से जा रहा है यहाँ पे जब जब जा रहा है तो 15 km पर आर की speed जा रहा है इस इकल्स टू तो यह होगे डी इस इकल्स टू 60 60 क्या किलोमेटर तो कुशन तो मुझे अब समझ में आना शुरूब जब जब यह इनसान 60 km का distance travel कर रहा है और जब यह 10 km पर आर की speed से जाता है तब पहुंसता है दोपहर के 1 पीम पे और जब यह 15 km पर आर की speed से जाता है तब पहुंसता है सुबा के 11 बजे अग्री करते हैं कि एक बात आप बताईए जैसे किसी भी एक में चाहिए यह वाले situation ले लिजे चाहिए इसको second नाम देता हूं इसको कोई भी एक ले लिजे मैं फास्ट वाले situation ले लेता हूं तो distance कितना कवर कर रहे हैं 60 km ओके फाइन speed कितनी है 10 km per hour तो हमको पता है distance is equals to speed into time तो time कितना हो जाएगा distance upon speed यह तो आप भी agree करोगे तो distance कितना होगे 60 km speed होगे 10 km per hour तो 6 hours इस इनसान को लग रहे हैं 6 hours with respect to क्या with respect to 1 मतलब इसके 6 गंटे पहले यह निकला है मतलब सुबा के 7 a.m तो यह इंसान सुबा के 7 a.m पे निकल रहा है जब इस ते अपनी speed रहा 10 km per hour तब पहुंचता है 1 p.m पे सुबा के 7 a.m पे निकल रहा है और सुबा के 7 a.m पे निकल रहा है 12 बजे पहुचने के लिए किस वक्त कितनी speed को रखे सर आपने जैसे यह लिया अगर माल लीचे सेकेंड वाला केस लेते तो फिर चुले काम करते हैं इस वाले से भी सॉल करके देख लगता है कि अंसर अलग तो नहीं आ रहा है डिस्टेंस 60 किलोमेटर अभी भी कवर कर रहे हैं इस वाले केस में से में इस केस में 15 किलोमेटर पर आर हमको पता है तो इससे प्स्टेंस स्टेंस अछर्ण के अगर्वे करोगे डिस्टेंस कितना होगे 60 अब मुआं 15 सर देखि यहांपर अलं depth अलग आगया अलंग अलंगे इस एक सत था था वह सए उर सार्प्श गंटे पहले with respect to 11 बजे, 4 घंटे पहले 11 बजे से 4 घंटे पहले ये भी तो 7 अम ही होगा अभी ठीक है तो अब सिनारियों समझ में आगए हमको सुबा 7 बजे जब ये लड़का निकल रहा है इसने अपने स्पीड जब रखा 10 किलोमेटर पर आर तब पहुंसता है दोबहर के 1 बजे जब ये 7 बजे निकल रहा है इसने अपने स्पीड रखा 15 किलोमेटर पर आर तो पहुंसता है सुबा की 11 बजे 7 बजे निकल के 12 बजे पहुंचना है तो स्पीड क्या रखे होगी अब ये कोशिन बन चुक अब सुबा 7 अम पर इस लड़के को निकलना है इसे पहुंचना है 12 नून पर आप ही मुझे बता दो कितने घंटे हो रहे है साथ पांच बारा तो टाइम यहाँ पर हो रहा पांच घंटे टाइम हो रहे हैं यहाँ पर 5 आर्स डिस्टेंस कितना कवर कर रहे है 60 किलोमेटर अग्री करते हैं हमें यह पता है कि डिस्टेंस इकल्स टू स्पीड इंटू टाइम तो यहोग है स्पीड डिस्टेंस अपॉन ताइम तो यहोग है 60 अपॉन 5 12 किलोमेटर पर आर्स समझ में आगे आपको में CAT, Z, GMAT इनफेक्ट मैं SSE और NMAT भी बोलूँगा अब उनमें भी ने इस लेवल के exam से question आ जाते है fine तो हम लोगों ने यह जो किया आपको समझ में है time difference कर दो इस ही यह होता है कि आप equation में आने से बच जाते हो एक बहुत अच्छा step था है दो आर्स generate ही क्यों हुआ क्योंकि एक बजे माइनस ग्यारा बजे यह है दो घंटे आपको यहां तक है समझ में आया है तो यह generate हुआ दो घंटे total distance आपने टरवल कहा D इस स्पीड से time difference एक बहुत ही अच्छा concept है TSD का इसे बहुत सारे questions बनते है तो इससे future नमें लोग और questions दिसस करेंगे यह time difference का बहुत ही बड़िया basic सा concept है जो cat में already आया हुआ है बना के देखिएगा तो यह concept और अलग-लग ambient entrance exams में भी और job-oriented exams में भी GRE, GMAT भी सब में important है समय आचों का student धर्मा का यह रहा question जो आप लोग के सामने display हो रहा है इस question को बनाईएगा same as time difference का में आपको question दिया हुआ comment box से मुताइगे आप लोग का answer क्या रहा है time की difference को pick कीजिएगा आप difference को pick करें, question जल्दी बनेगा यहां तक है समझ में है तो यह था हमारा आज का discussion session मंबीत करतों के आपको समझ में है इसके आगी चीज़ देखेंगे next class में बगार बड़ी, take care